हेलो एवरीवन, नमस्कार, जय हिंद। स्वागत है आपका दोस्तों SGI Competition Classes पे। मैं आपका मेंटोर रोहित कुमार। दोस्तों तो आप फिर से आप जुड़ चुके हैं SGI Competition Classes YouTube channel पे, जहां हम आपको topic wise important topic important chapter करा रहे हैं। दोस्तों आज आपके सामने दिख रहा होगा महान वीर योद्धा की तस्वीर, आप पहचान पा रहे होंगे कि हमारे शिवाजी महाराज है ना, वीर योद्धा, जिन्होंने औरंगजेब को तो परेशान किया ही किया, पूरी मुगली, पूरी जो मुगलिया सेना थी वो परेशान थी, है ना। मतलब इतने वीर योद्धा बहादुर जो कह नहीं सकते हैं। तो गर्व है कि ऐसे सपूत को मां भारती ने जन्म दिया, मां भारती ने पैदा किया, है ना। हमारी मिट्टी में ऐसे ऐसे वीर लाल जन्मे हैं, पैदा किए हुए हैं, है ना। तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं पूरी तरीके से, आप देखोगे तो शिवाजी महाराज के बारे में कि शिवाजी महाराज से कैसे सवाल बनते हैं पेपर में, कैसे सवाल आएंगे, जिसको आपको जानना बहुत जरूरी है, क्योंकि इससे आपका तैयारी अच्छे तरीके से हो पाएगी। क्योंकि देखो हम उधर, अ, प्रीवियस ईयर पेपर भी करा रहे थे, इधर पाँच सात सात छह सात टॉपिक्स आपको चैप्टर दे रहे हैं, वो टॉपिक वो चैप्टर जिससे मैक्सिमम सवाल आपका बनता है, है ना। तो आज देखने वाले हैं दोस्तों आपको हम देखिए कि maratha empire की बात करें, ये इंडिया का मैप दिख रहा होगा आपको, ये मराठा साम्राज्य था। पता है अगर maratha empire में कुछ मतलब वैसे लोग नहीं होते ना जो दोगले किस्म के, तो कभी मुगल सेना हावी नहीं हो पाती औरंगजेब के बाद। ऐसे भी औरंगजेब के बाद तो खत्म हो गई थी, मतलब अंग्रेज हावी नहीं हो पाते जितने वीर योद्धा रहे हैं मराठा, है ना। तो चलिए समझते हैं दोस्तों, आइए दोस्तों, मराठा राज्य का निर्माण एक क्रांतिकारी घटना है। कहा जाता है कि विजयनगर के उत्थान से, जब विजयनगर का जन्म हुआ था 1333 में, सॉरी 1336 में, अ, मतलब हरिहर और बुक्का जो भाई थे एमबीटी के टाइम पे, भारतीय राजनीति में एक महत्वपूर्ण तत्व निकल कर आया था। मराठा संघ और मराठा साम्राज्य एक भारतीय शक्ति थी जिन्होंने 18वीं शताब्दी में, कब देखना, 18वीं शताब्दी में भारतीय उपमहाद्वीप पर अपना प्रभुत्व जमाया हुआ था। ठीक है, ये शिवाजी महाराज आप देख पा रहे होंगे बच्चों। दोस्तों ये पूरा पूरा कहानी कि high tide of Maratha empire जु-, जुलाई 1759, यानी औरंगजेब के मरने के बाद तो मराठा देख रहे हो पूरा भगवा लहराया हुआ है, मैप में पूरा भगवा लहराया हुआ है, है ना।
पूरा भगवा लहराया हुआ है, ये हमारे शिवाजी महाराज हैं। ठीक है, आइए समझते हैं दोस्तों। इस साम्राज्य की शुरुआत 1674 ईस्वी में छत्रपति शिवाजी महाराज के राज्याभिषेक के साथ हुआ और इसका अंत कब होगा? 1818 में, जब पेशवा बाजीराव सेकंड की हार के साथ हुआ। यानी इससे पता चल गया कि अंतिम पेशवा कौन है? बाजीराव सेकंड है। कौन है? बाजीराव सेकंड है। भारत में मुगल साम्राज्य को समाप्त करने के ज्यादातर श्रेय मराठा साम्राज्य को ही दिया जाता है, मराठा साम्राज्य का था। ठीक है दोस्तों, शिवाजी के जन्म की बात करें तो 20 अप्रैल 1627, कुछ स्थान पर 19 फरवरी 1630 देता है, लेकिन जनरली 20 अप्रैल मानते हैं। को शिवनेरी दुर्ग पूना में हुआ। उनके पिता व माता का नाम, पिता का नाम बच्चों शाहजी भोसले हैं और माता जीजाबाई थे। इनके लाइफ पर ना माता का बहुत ज्यादा प्रभाव था, क्योंकि इनकी माता जो है वो धार्मिक प्रवृत्ति की थी। ठीक है, इनके गुरु दोस्तों समर्थ रामदास जो धरकारी संप्रदाय के थे, इनके संरक्षक दादाजी कोंडदेव थे। ये सब लाइन सवाल बनता है ना, दादाजी कोंडदेव राजनीतिक संरक्षक जिन्होंने ट्रेंड किया। ठीक है, याद रखिएगा। दोस्तों राज्याभिषेक कहां हुआ? तो सर आप देखोगे 1674 में रायगढ़ के किले में, महाराष्ट्र में। लेकिन इनका दो बार राज्याभिषेक होता है बच्चों। एक बार प्रथम राज्याभिषेक हुआ जून 1674 रायगढ़ दुर्ग में विश्वेश्वर गंगा भट्ट द्वारा, और दूसरा राज्याभिषेक दोस्तों सितंबर 1674 में निश्चलपुरी गोसाई द्वारा। और ये जो विश्वेश्वर गंगा भट्ट है ना, ये काशी के पंडित थे, ये काशी के पंडित थे, याद रखिएगा, काशी के पंडित थे। ठीक है, काशी के पंडित थे। दोस्तों सोलह सौ उनसठ ईस्वी में बीजापुर शासक ने शिवाजी को दबाने के लिए अफजल खां के नेतृत्व में एक टुकड़ी भेजी, परंतु शिवाजी ने अफजल खां की हत्या कर दी। आए सब शाबाश, है ना, हत्या कर दी। 1660 में औरंगजेब ने शिवाजी को खत्म करने के लिए अपने मामा शाइस्ता खां को भेजा, दक्षिण के गवर्नर पद पर जो नियुक्त था। परंतु सोलह में शिवाजी ने रात में पूना के महल पर हमला कर शाइस्ता खां बाहर कर दिया और शाइस्ता खां भाग गया। डरते नहीं थे। गोरिल्ला युद्ध का जो जन्म है ना, इन्होंने किया था। गोरिल्ला युद्ध यानी दुश्मन आ रहा है, छुपे रहो, आए वार कर दो, बिल्कुल मौका ही मत दो सांस लेने का, इन्होंने शुरू किया था। ठीक है, याद रखिएगा। ठीक है, चलिए आ जाइए आगे। दोस्तों मुगल साम्राज्य सेनापति राजपूत, अब देखोगे कि शासक जय सिंह प्रथम और मराठा छत्रपति शिवाजी महाराज के बीच 11 जून 1665 को पुरंदर की संधि हुई थी। और जयसिंह द्वारा पुरंदर किले की घेराबंदी के बाद शिवाजी महाराज को समझौते पर हस्ताक्षर करने के लिए मजबूर होना पड़ा। मतलब कहते हैं ना सर, एक हिंदू को हिंदू से लड़ा दिया है ना, अगर ऐसा नहीं होता तो फिर सोलह सौ पैंसठ में औरंगजेब था, तो एक हिंदू ही हिंदू का हमेशा ये किया है, तभी ऐसा हुआ है, है ना। आ जाओ आगे दोस्तों, शिवाजी के अष्ट प्रधान की बात करें हम तो मंत्रिमंडल जो था वो अष्ट प्रधान कहा जाता था। क्या कहा जाता था? अष्ट प्रधान। It's a very very important, इससे आपका हंड्रेड परसेंट सवाल बनेगा, याद रखिएगा। तो पेशवा क्या था बच्चों? पेशवा प्रधानमंत्री था। सरे नौबत ये क्या था? सेनापति था। अमात्या ये राज्य मंत्री था। वाक्यानवीस, वाक्यानवीस दोस्तों सूचना विभाग, सूचना मंत्री या गुप्तचर विभाग। चिटनिस जो डाकिया था, चिट्ठी, चिटनिस चिट्ठी, चिटनिस चिट्ठी, ऐसे याद रखना। सुमंत ये विदेश मंत्री हैं। पंडित राव, बहुत आसान है याद रखना, पंडित राव, पंडित राव धार्मिक है, यानी पेशवा प्रधानमंत्री हो गया। आपको जो मेहनत लगेगा ये तीन में मेहनत लगेगा याद रखने में। सरे नौबत सेनापति, तो नौ सेनापति नौबत ही नहीं आने देता था कि युद्ध हो, वो सरे नौबत है। अमात्या यानी मंत्री। वाक्यान्वेष कि कोई भी वाक्य कहीं राजा का कौन बताएगा आके, तो वाक्यान्वेष आके बताएगा जो गुप्तचर है। और चिटनिस चिट्ठी आई है, चिटनिस लाया है, चिट्ठी आई है, है ना। सुमंत विदेश मंत्री। पंडित राव पंडित है जो धार्मिक कार्य करता है। और न्यायाधीश तो जाहिर सी बात है न्यायालय से संबंधित है, ये आप इनके अष्ट प्रधान है। अष्ट दिग्गज कौन थे? तो अष्ट दिग्गज याद रखिएगा राजा कृष्णदेव राय के दरबार में अष्ट दिग्गज रहते थे, ठीक है। नवरत्न किसके दरबार में? तो चंद्रगुप्त सेकेंड के दरबार में और अकबर के दरबार में नवरत्न। ओके, नेक्स्ट दोस्तों बात है सवाल, छत्रपति शिवाजी किस मराठा घराने से संबंधित हैं? होलकर, गायकवाड़, सिंधिया, भोंसले, क्या निकल कर आएगा? तो दोस्तों ये निकल कर आएगा भोंसले से। शाहजी भोंसले, पापा का नाम क्या था? फादर का नाम शाहजी भोंसले, शाहजी भोंसले, है ना, याद रखिएगा। छत्रपति शिवाजी जो छत्रपति टाइटल है, शिवाजी कब लिए थे? तो अपने राज्याभिषेक के द्वारा, जब इनका राज्याभिषेक होता सोलह सौ चौहत्तर में, है ना। और दोस्तों जिसका अर्थ केवल राजा या महाराजा शब्द का उपयोग की तुलना में, जिसका अर्थ है एक राजा होता है, एक रक्षक होता है, है ना, याद रखना। मराठा शासन में सरदेशमुखी क्या था? What was Sardeshmukhi in Maratha rule? Peshwa के समक्ष एक पोस्ट है, या मराठा शासन के दौरान एक सिक्का है, राजस्व पर लगाया गया एक टैक्स है, या शिवाजी को दिया गया एक नाम है, क्या होगा? What was Sardeshmukhi in Maratha rule? तो दोस्तों मराठा रूल के आप देखोगे, सरदेशमुखी की बात करें तो ये क्या है? Revenue tax levied on revenue, tax levied on revenue, राजस्व पर लगाया गया कर, वो सरदेशमुखी है, है ना। जो दोस्तों एक बटा दस भाग होता था सरदेशमुखी, और चौथ होता था कितना? तो चौथ एक चौथाई होता था, चौथ एक चौथाई होता था।
ठीक है, नेक्स्ट, मराठा प्रशासन के तहत प्रधानमंत्री के लिए जो टाइटल है देख लो, मराठा प्रशासन के तहत प्रधानमंत्री का जो पद है, टाइटल है, वो क्या है? पेशवा है। सुमंत विदेश मंत्री है। सुमंत क्या है भाई, अभी तो पढ़ाया मैंने आपको, सुमंत विदेश मंत्री है। पंडित राव, अब देखोगे पंडित राव क्या है बच्चों, तो धार्मिक मामले देखा तो देखता था। <clears throat> सरे नौबत यानी युद्ध का नौबत ही नहीं आने दे, कौन है वो? सरे नौबत यानी कौन? सेनापति है, सेनापति है। तो ये निंजा टेक्निक है, याद रखने की निंजा टेक्निक है, बस वर्ड पकड़िए, सेंटेंस पकड़िए, वर्ड पकड़िए, है ना, सेंटेंस पकड़िए, वर्ड पकड़िए, क्लियर है? <coughs> आ जाओ आगे, नेक्स्ट। पेशवा जिसे मुखिया प्रधान भी कहा जाता था, मूल रूप से राजा शिवाजी के सलाहकार परिषद के प्रमुख थे दोस्तों। जिसे शिवाजी की मृत्यु हुई यह परिषद टूट गया, है ना। जब शिवाजी के पोते शाहू आए तो 1714 में फिर से पेशवा के रूप में इन्होंने बालाजी विश्वनाथ को नियुक्त किया। तो इस हिसाब से आप देखोगे कि बालाजी विश्वनाथ ये पहले पेशवा थे, ये फिर से नियुक्त होने वाले पहले पेशवा थे, याद रखिएगा, है ना। नेक्स्ट, छत्रपति शिवाजी महाराज ने 1674 में मराठा साम्राज्य की स्थापना की और किसको अपने राजधानी के रूप में स्थापित किया या अपने कैपिटल किसको बनाया, जरा बताइएगा। क्वेश्चन नंबर 4 क्या होगा भाई? तो बच्चे रायगढ़ 1674 में, है ना, ये सिंघड़ा, सिंघाड़ा नहीं है भैया, सिंहगढ़ है बच्चे, है ना, सिंहगढ़, सिंहगढ़, है ना, ये सिंघाड़ा लिख दिया, देख रहा हूं हमारे टाइपराइटर है, सिंहगढ़। आ जाओ आगे। तो 1674 में शिवाजी का नाम छत्रपति रखा गया। 1818 में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी द्वारा पेशवा बाजीराव द्वितीय के हार के बाद मराठा साम्राज्य क्या हो गया, पूरी तरह खत्म हो गया, अंत हो गया, याद रखिएगा। मुगल सेना के विरुद्ध लड़ने वाले सिंहगढ़ किले के सफल बचाव में किस मराठा योद्धा की मृत्यु हुई बच्चों? कि which Maratha warrior died in the successful rescue of Sinhagad fort which fought against the Mughal army? Question number 5, बताइए क्या होगा जल्दी।
क्या होगा? तो मुगल सेना के विरुद्ध लड़ने वाले सिंहगढ़ किले के सफल बचाव में जो मराठा योद्धा की मृत्यु हुई वो तानाजी मालुसरे है। यार याद आ रहा है तानाजी मूवी आई थी अजय देवगन की, वही है तानाजी मालुसरे, है ना, तानाजी मालुसरे, है ना, देखना चाहिए मूवी, हिस्टोरिकल मूवी। पंत प्रतिनिधि और हुकूमत पनाह नामक दो नए पद की अवधि किसके अष्ट प्रधान मंडल में जोड़ी गई है? दो नया पोस्ट बनाए गए बच्चों, तो पंत प्रतिनिधि और हुकूमत पनाह नामक दो नए पद की अवधि किसके अष्ट प्रधान मंडल में जोड़ी गई है? तो छत्रपति संभाजी, छत्रपति राजाराम, पेशवा बालाजी विश्वनाथ या पेशवा बाजीराव प्रथम। तो बच्चों क्या निकल कर आएगा? सर पेशवा बालाजी विश्वनाथ, जो पहले पेशवा है, है ना, 1713 से 1720, 1713 से 1720 याद रखिएगा, ठीक है। आ जाओ आगे। मराठा साम्राज्य के संस्थापक कौन है बच्चों? Who was the founder of Maratha Empire? अरे देखो इसका आगे बढ़ो, कौन हो सकता है? शिवाजी महाराज। कौन होंगे? शिवाजी महाराज, है ना। बालाजी विश्वनाथ ये पहले पेशवा है, याद रखिएगा। मराठों के उदय के लिए निम्नलिखित कारकों में से कौन सा एक कारक उत्तरदायी नहीं था? कि महाराष्ट्र के लोगों में व्यापक व्याप्त सामाजिक चेतना, महाराष्ट्र की सामाजिक धार्मिक विशेषताएं, महाराष्ट्र से मुगल दरबार एवं सत्ता के केंद्र दिल्ली से दूर थे, या कुतुबशाही शासकों द्वारा मराठा सरदार को प्रदत्त जो प्रश्रय दिया गया वो नहीं थे। क्या नहीं होगा? नहीं में याद रखना, ये नहीं थे, नहीं थे, बताइए। तो क्या है बच्चों ये? सर ये है महाराष्ट्र से मुगल दरबार और सत्ता के केंद्र दिल्ली की दूरी, ये उत्तरदायी कारण नहीं था। क्या दूर है तो दूर है, है ना, ठीक है। सामाजिक सुधार, राष्ट्रीय पुनर्जीवन तथा मराठा शक्ति के उदय के लिए किस मराठा संत का सर्वाधिक महत्व था? तुकाराम, एकनाथ, समर्थ रामदास, वामन पंडित। क्वेश्चन नंबर 9 पढ़ना आराम से कि which Maratha sant is most important for social reform, national revival and rise of Maratha power. तो क्या होगा दोस्तों? ये है कौन? सर समर्थ रामदास। जाहिर सी बात है कि ये जो शिवाजी महाराज के गुरु थे, तो जो शिवाजी महाराज का ही उत्थान नहीं होता तो फिर मराठा पावर निकल कर आता क्या? नहीं निकल कर आता ना। तुकाराम, एकनाथ, वो तो बाद की बात है, ठीक है। तो तुकाराम महाराष्ट्र देखो, अब तुकाराम के बारे में अब ये मत समझना कि सर आप तुकाराम एक्सप्लेन कर रहे हैं तो तुकाराम होगा, नहीं, आप समझ लो।
कि तुकाराम क्या थे? कि तुकाराम महाराष्ट्र भक्ति आंदोलन के सत्रहवीं शताब्दी के कवि संत थे। मराठी साहित्य में उनका कद अंग्रेजी में शेक्सपियर के जैसा था, जर्मन में गेटे के बराबर है। वह अपने अभंग भक्ति कविता और कीर्तन के रूप में जाने जाने वाले आध्यात्मिक गीतों के साथ समुदाय उन्मुख पूजा के लिए जाने जाते थे। ये धार्मिक थे, ठीक है। और यहां क्या पूछ रहा है आपसे? ये पूछा आपसे कि राष्ट्रीय पुनर्जीवन तथा मराठा शक्ति के बारे में पूछ रहा है, है ना। जबकि तुकाराम क्या है बच्चों? ये धार्मिक है। ये क्या है? धार्मिक है, याद रखिएगा। मराठों ने सर्वप्रथम किसके अधीन कार्य कर प्रशासनिक अनुभव प्राप्त किया था? अहमदनगर, बीजापुर व गोलकुंडा के अधीन, बहमनी सल्तनत के अधीन, देवगिरी के यादवों के अधीन या मुगलों के अधीन? क्या निकल कर आएगा? Under whom did the Marathas first gain administrative experience क्या होगा? चलो बताओ तो क्या निकल कर आएगा बच्चों? सर ये है देवगिरी के यादव के अधीन। देवगिरी आपको याद होगा इसका जो मोहम्मद बिन तुगलक ने अपनी राजधानी ट्रांसफर कराई थी देवगिरी, और इसका नाम बच्चों क्या रखा था? सर दौलताबाद। क्या रखा भाई? दौलताबाद रखा है। क्या रखा है? दौलताबाद रखा है। नेक्स्ट, शिवाजी का जन्म कब हुआ तथा कब उन्होंने छत्रपति की उपाधि धारण की? एक साथ दो सवाल है, जन्म भी पूछा है और उपाधि भी। तो उपाधि पता आपको सोलह सौ चौहत्तर, एक ही ऑप्शन है, बस देखते साथ आगे बढ़ो कि सोलह सौ सत्ताईस सोलह सौ चौहत्तर, सोलह सौ सत्ताईस में जन्म, सोलह सौ चौहत्तर में राज्याभिषेक हुआ है ना, ठीक है। नेक्स्ट, काशी के किस प्रसिद्ध विद्वान ने शिवाजी का राज्याभिषेक करवाया था? अभी हमने पढ़ाया, दो बार राज्याभिषेक हुआ था इनका। तो श्री विश्वनाथ शर्मा, गुरु रामदास, श्री विश्वेश्वर जी गंगा भट्ट या हरचरण दास। तो बच्चे कौन है शिवाजी के पंडित? श्री विश्वेश्वर जी गंगा भट्ट, है ना। ये काशी के पंडित थे जिन्होंने शिवाजी का ओथ करवाया, राज्याभिषेक करवाया। नेक्स्ट, निम्नांकित में से कौन अंग्रेज शिवाजी के राज्याभिषेक में उपस्थित हुआ था बच्चों और उन्होंने ईस्ट इंडिया कंपनी को उपहार भेंट किए थे? क्या बात है। हेनरी ऑक्सेंडेन, रोल्ट, विलियम फिंच या विलियम लैंगहॉर्न। क्वेश्चन नंबर तेरह बताइए क्या निकल कर आएगा, बताओ। क्वेश्चन नंबर तेरह क्या होगा दोस्तों ये? सर ये हेनरी ऑक्सेंडेन है, है ना, ये मौजूद होते हैं, ठीक है, ये मौजूद होते हैं, याद रखिएगा। नेक्स्ट, अष्ट प्रधानमंत्री परिषद किसके काल में थी? तो ये आसान सवाल है, देखते साथ लगाओ, अष्ट प्रधान शिवाजी। और अगर अष्ट दिग्गज पूछेगा, अभी हमने कहा भी, आपको समझाया भी, अष्ट दिग्गज, अष्ट दिग्गज क्या होगा? तब से ये कृष्णदेव राय। और दोस्तों अकबर के समय नवरत्न, नवरत्न। और जो अष्टदिग्गज था ना, ये तेलुगु कवि का ग्रुप था। क्या था ये? तेलुगु कवि का ग्रुप था, याद रखिएगा, तेलुगु कवि का ग्रुप। ओके, नेक्स्ट, छत्रपति शिवाजी का राज्याभिषेक 1674 में हुआ बच्चों, और यहीं पे इन्होंने आठ मंत्रियों को रखा जिसे हम अष्टदिग्गज के नाम से जाना गया। अष्टप्रधान या अष्टदिग्गज, इतना सॉरी अष्टप्रधान, माफी जाएंगे, अष्टदिग्गज कृष्णदेव राय, ओह गॉड, है ना, देखो लिखा हुआ भी अष्टप्रधान, ओहो, है ना, अष्टप्रधान बच्चों। निम्नलिखित मराठा अधिकारियों में से कौन राजस्व विभाग की देखभाल करता था, जो वित्त मंत्री था? अमात्य, पेशवा, सचिव, सुमंत। तो क्या होगा? देखो अमात्य जो राज्य मंत्री भी है, पेशवा ये प्रधानमंत्री है, सुमंत ये फॉरेन मिनिस्टर है, और अमात्य जो राज्य मंत्री है। जब राज्य मंत्री है तो डिपार्टमेंट दे दिया गया, क्या डिपार्टमेंट मिला है? और राजस्व विभाग का डिपार्टमेंट मिला है, है ना। शिवाजी ने किस स्थान पर एक बेड़ा बनाए रखा? सूरत, कालीकट, बॉम्बे, कोलाबा। तो दोस्तों शिवाजी महाराज ने कोलाबा को छोड़ा ही नहीं और वहां पर अपना एक बेड़ा, समुद्री बेड़ा बना के रखा था, छोड़ा ही नहीं कोलाबा, ठीक है, याद रखिएगा। अच्छा नेक्स्ट, तो शिवाजी ने मुगल व्यापारिक जहाजों को लूटने और समुद्री लुटेरों की जांच के लिए कोलाबा में एक बेड़ा बनाए रखा, याद रखिएगा। नेक्स्ट, मराठों के अंतर्गत गांवों में भू राजस्व वसूलने का जिम्मा निम्न में से किसका था? कुलकर्णी, पटेल या मिरासदार या सिलहदार। तो बच्चों आप देखोगे कि सर मराठों के अंतर्गत जो है गांवों में भू राजस्व वसूलने का जिम्मा जो है वो पटेल के पास है। आज देखते नहीं पटेल बहुत ज्यादा हिसाब किताब में आगे हैं अब गुजरात में, आजकल पटेल जो देखते हो है ना, तो पटेल, कुलकर्णी, ये सब सब जो टाइटल आपको महाराष्ट्र और गुजरात में देखने को मिलेगा बच्चों, ठीक है। नेक्स्ट, दक्कन सल्तनत और मराठा साम्राज्य के तहत पटेल जो होता था वो गांव का मुखिया होता था, गांव का सबसे महत्वपूर्ण वतनदार था वो। उनका मुख्य कर्तव्य क्या था कि रेवेन्यू कलेक्शन होने के बाद साथ साथ पुलिस और न्याय का प्रमुख होना। मतलब सोचो कि न्याय मतलब ऐसे समझ लो कि फौजदारी है ना और दीवानी दोनों काम देखता था ये। दीवानी का मतलब हो गया कि जो रुपया पैसा हिसाब किताब, फौजदारी मतलब लड़ाई झगड़ा मारपीट, देख रहे हो, तो पुलिस और न्याय का भी और राजस्व का भी, है ना, दीवानी और फौजदारी, ठीक है, याद रखिएगा।
नेक्स्ट, शिवाजी और जयसिंह ने किस संधि पर हस्ताक्षर किए? Shivaji and Jaisingh signed the treaty of Poona, Purandar की संधि, इलाहाबाद, सूरत। क्वेश्चन नंबर 18। तो दोस्तों ये क्या था सर? पुरंदर की संधि बच्चों, क्या था? पुरंदर की संधि कब हुआ था सर? तो पुरंदर की संधि 11 जून 1665 को, 11 जून 1665 को। कब हुआ था भाई? 11 जून 1665 को, है ना। कब हुआ था? देखो इसको ऐसे कर देते हैं, देख रहे हो, 11 जून 1665, डेट याद रखिएगा। तो राजपूत शासक जयसिंह प्रथम बच्चों, जयसिंह प्रथम है और मुगल साम्राज्य के सेनापति थे, जो मराठा छत्रपति शिवाजी महाराज के बीच हुआ। और जयसिंह ने क्या हुआ था? पुरंदर के किले को घेर लिया था, इसीलिए ऐसा हुआ है, है ना। तो 11 जून 1665 को पुरंदर की संधि हुई है, ठीक है, पुरंदर की संधि हुई है, याद रखिएगा। नेक्स्ट, अष्ट प्रधान व्यवस्था के तहत जो सुरुनवीस अथवा चिटनिस का क्या काम था? चिटनिस, चिट्ठी आई है आई है चिट्ठी आई है, है ना, यही होता था चिटनिस। अब चिटनिस को एक और नाम दिया गया सुरुनवीस, तो भूलना मत, है ना। तो चिट्ठी आई है आई है चिटनिस, वह शासक को क्या करता था? पत्र व्यवहार में मदद करता था। मतलब एक राजा को दूसरे राजा से अगर बात करना है तो ये मदद कर रहे हैं साहब, है ना, चिटनिस, ठीक है। नेक्स्ट, मराठा सेना में दोस्तों वर्गीर क्या था? वरगीर, what was Vargir in the Maratha army? Front row, infantry, horseman या फिटर? तो क्या आएगा सर? ये घुड़सवार है। क्या भाई? घुड़सवार है मराठा सेना में। क्या है? घुड़सवार है, याद रखिएगा। बरगीर मराठा सेना प्रणाली की शाही घुड़सवार सेना थी। ये दो प्रकार की होती थी बच्चों, अर्थात बरगीर और सिलेदार। बरगीर को राज्य से घोड़े मिलते थे, ठीक है, समझना। इस प्रकार घोड़ा राजा का संपत्ति था और सिलेदार क्या है, तो अपने घोड़े खुद रखते थे। दो प्रकार की आर्मी थी मराठा सेना में, एक बरगीर और एक सिलेदार। बरगीर में जो घोड़ा है वो राजा का है आपको, और सिलेदार में खुद का है। मतलब ऐसे समझो कि अभी अपन यहाँ काम कर रहे हैं ना, कई लोगों को लैपटॉप मिला है और कई लोगों की खुद की लैपटॉप है। तो जिनको लैपटॉप मिला है वो बरगीर हैं, जिनके खुद का लैपटॉप है वो सिलेदार है। जैसे मेरा खुद का लैपटॉप है तो मैं सिलेदार हूँ, है ना, और जिनको लैपटॉप मिला है वो बरगीर है, है ना, याद रखिए। जैसे शर्मा जी, अपन अपने शर्मा जी, उनको लैपटॉप मिला है तो वो क्या है, वो बरगीर हैं, और हमें नहीं मिला है तो हम सिलेदार हैं। दो प्रकार के आर्मी हैं अभी यहाँ पे, ठीक है, ऐसा याद रख लो बिल्कुल, ठीक है। पुणे में पेशवा के सचिवालय मराठा सरकार के धुरी को हम किस रूप में जानते हैं? हुजूर दफ्तर, अलबेरीज दफ्तर, चलते दफ्तर, पेशवा दफ्तर। क्वेश्चन नंबर 21, बताओ क्या होगा?
क्या निकल कर आएगा? तो भाई ये हुजूर दफ्तर है भाई। क्या भाई? हुजूर दफ्तर। क्या है? हुजूर दफ्तर। आ जाओ आगे। पूना में पेशवा का कार्यालय हुजूर दफ्तर कहलाता था, जो मराठा प्रशासन का केंद्र था। यह एक व्यापक प्रतिष्ठान था जिसमें कई ऑफिसेज थे, है ना। सबसे महत्वपूर्ण विभाग एल बेरिज दफ्तर और चलते दफ्तर थे, ठीक है, याद रखिएगा। पागा क्या था? What was पागा? बता भाई। गुरिल्ला युद्ध टेक्निक, सैन्य अभियान, मराठा क्षेत्र या नियमित सेना? क्वेश्चन नंबर 22, पागा क्या था? तो बच्चों मैं आपको बता दूं, पागा की बात करें, ये रेगुलर आर्मी थी। क्या थी ये? रेगुलर आर्मी। क्या थी ये? रेगुलर आर्मी थी, याद रखिएगा। नेक्स्ट, बखर क्या है? What is Bakhar? बखर क्या है जरा बताइए। चलिए, बखर क्या है? विदेशी समाचार पत्र है, गुप्तचरों की सूचना है, इतिहास रचना के साधन है, राजकीय घोषणाएं हैं। क्या होगा भाई? ऐसे ऐसे ही सवाल पूछता है जो आप सोच नहीं सकते हो कि सर कहां कहां से उठा के पूछता है, ये भगवान जाने। तो बच्चों क्या निकल कर आएगा? बखर क्या है? बखर है इतिहास रचना के साधन, instruments of history making, instruments of history making, ठीक है, याद रखिए। आप देखोगे आगे तो who among the following is said to be the pioneer of guerrilla warfare in the Deccan region. तो निम्नलिखित में से किसे दक्कन क्षेत्र में छापामार युद्ध का अग्रदूत कहा जाता है? छापामार यानी गुरिल्ला। आपको याद होगा एक मूवी आई थी तानाजी मालुसरे, है ना, जिसमें जब औरंगजेब की सेना निकलती है तब जाकर उस रास्ते में छुपा होता है, मतलब छुप कर वार करना, यही था छापामार युद्ध, या हम इसे कहते हैं गुरिल्ला युद्ध। इसे कहते हैं गुरिल्ला युद्ध। क्या कहते हैं? गुरिल्ला युद्ध, ठीक है, याद रखिएगा। तो ये मलिक अंबर किसे कहा जाता था? मलिक अंबर कहा जाता था। इसके बाद शिवाजी महाराज आपको देखने को मिले। तो मलिक अंबर 1548 से 1626 भारत के दक्कन क्षेत्र में एक सिद्दी सैन्य नेता था। और दक्कन क्षेत्र से याद रखना, यहाँ पे आपको ब्लैक सॉइल, काली मिट्टी आपको देखने को मिलेगा, है ना, जो फेमस है किसके लिए? इसको हम रेगुर सॉइल भी कहते हैं, जो फेमस है किसके लिए? तो ये कॉटन के लिए फेमस है। किसके लिए फेमस है ये? कॉटन के लिए फेमस है, याद रखिएगा, ठीक है। आ जाओ आगे, नेक्स्ट। अब देखोगे चौथ क्या था? हमने पहले ही कहा एक चौथ था और एक सरदेशमुखी था। सरदेशमुखी 1/10 भाग टैक्स लगता था, और जो चौथ है तो औरंगजेब द्वारा लगाया गया एक रिलीजियस टैक्स है, शिवाजी द्वारा लगाया गया टोल टैक्स है, या अकबर द्वारा लगाया गया सिंचाई कर है, या भूमि कर है जो शिवाजी अपने पड़ोसी राज्यों पर लगाते थे। तो क्या निकल कर आएगा दोस्तों? ये शिवाजी कहते क्या थे कि आपको अगर हमारे पड़ोस में सुरक्षित रहना है तो आपको टैक्स देना पड़ेगा, है ना। सोचो, मतलब एक तरह से कह दो रंगदारी टैक्स। आपको अगर सुरक्षित रहना है हम हमारे बगल में तो आप हमको टैक्स दीजिए, that is called चौथ, यानी 1/4 चौथाई, ठीक है, इसे चौथ कहते थे।
सरे नौबत का अर्थ क्या था दोस्तों? सरे नौबत फॉरेन मिनिस्टर, कमांडर, गृह मंत्री, धर्म मंत्री। तो दोस्तों सरे नौबत की बात करिए, सेनापति है। हम बार बार कह रहे हैं याद रखना, निंजा टेक्निक अपनाओ। सरे नौबत यानी ये नौबत ही नहीं आने देता था युद्ध का, that means सेनापति। तो रट्टा मार के मर जाओगे, याद नहीं होगा। टेक्निक अपनाओ, वर्ड जोड़ो, है ना। जैसे पंडित राव, पंडित राव ये क्या है? ये धार्मिक कार्य को देखता था, तो भाई नाम से ही पंडित है, निकल गया यहां से। चिटनिस, हमने कहा चिट्ठी आई है, चिट्ठी आई। चिटनिस क्या करता था? गुप्तचर विभाग था, यानी वो लेटर को इधर उधर भेजता था। सुमंत तो क्या फॉरेन मिनिस्टर था, विदेश मंत्री था। तीन वर्ड सुमंत में, तीन वर्ड विदेश में, ऐसे करके याद रखोगे तब याद रहेगा, ठीक है। और जब आगे, मराठों के साथ होने वाले किस संधि को वारेन हेस्टिंग्स कागज का टुकड़ा मात्र मानता था? Which treaty with the Marathas was considered by Warren Hastings to be a piece of paper? Surya Arjun Gaon, Mandsaur, Gwalior, Purandar. तो क्या है? पुरंदर की संधि। क्या है? पुरंदर की संधि, याद रखिएगा, ठीक है। शिवाजी के प्रशासन के तहत पेशवा, अभी हम बार बार समझा चुके हैं, पेशवा मतलब क्या हो गया? प्रधानमंत्री। मिनिस्टर ऑफ जस्टिस ये न्यायाधीश था, ठीक है, याद रखिएगा। 1700 ईस्वी में राजा राम की मृत्यु के बाद मराठों ने उनकी बहादुर पत्नी के अधीन मुगलों के खिलाफ युद्ध जारी रखा। वो कौन थी? क्या निकल कर आएगा? ताराबाई थी, लक्ष्मीबाई थी, रामाबाई थी या जीजाबाई थी? तो आप आराम से निकालिए जीजाबाई कौन है? ये मराठा यानी शिवाजी महाराज की मम्मी, मदर, है ना। लक्ष्मीबाई आपको पता ही है कि मनु थी, मनु कर्णिका, जो अठारह सौ सत्तावन के रिवोल्ट में किसको लीड की थी वो? तो झांसी की रानी, खूब लड़ी महारानी मर्दानी, वो झांसी की रानी थी, है ना। जहां ग्वालियर में इनका मकबरा है। तो बच्चा क्या ताराबाई और रमाबाई क्या निकल कर आएगा? सर ताराबाई, है ना। और जब देखो आगे तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर 30 कहता है which of the following was the first fort that Shivaji own, कि शिवाजी अपने लाइफ में पहला किला कौन था जिसने जीता था? तो प्रतापगढ़, जावड़ी, जावली, तोरण और रायगढ़। तो आपको पता है कि 1674 में रायगढ़ में इनका राजाभिषेक हुआ था, तो वो तो पहले ही इनके पास था। क्या बचा? तोरण का किला। क्या बचा? तोरणा का किला या तोरण का किला, ये जीता था सबसे पहले, ठीक है। गुरिल्ला युद्ध का पथ प्रदर्श-, पथ प्रदर्शक निम्नलिखित में से कौन था? औरंगजेब, अकबर, क्या निकल कर आएगा? तो मैं आपको बता दूं कि सर गुरिल्ला युद्ध का पथ प्रदर्शक कौन है? तो शिवाजी है, जबकि इनके पहले मलिक अंबर ही है। कौन है? मलिक अंबर है, ठीक है, शिवाजी है ना, याद मलिक अंबर पहले था, इसके बाद शिवाजी है, ठीक है। सबसे शक्तिशाली पेशवा कौन थे? बालाजी बाजीराव, बाजीराव, माधवराव या बालाजी विश्वनाथ। आपको याद होगा कि बालाजी विश्वनाथ जो साहू था ना, जो साहू थे, ये फिर से पेशवा जो टर्म को जिंदा किए और पहले पेशवा हो गए, प्रथम पेशवा कौन है? बालाजी विश्वनाथ प्रथम पेशवा है, है ना।
तो बाजीराव, बाजीराव सिंघम मत समझ लेना, बाजीराव, ठीक है, क्या है बाजीराव, सबसे शक्तिशाली पेशवा। ये आप देख सकते हो बाजीराव पेशवा, जो आई थी मूवी, है ना, आई थी मूवी, याद है maratha empire, नहीं तो ये थे बाजीराव पेशवा। वह कौन सेना नायक था जिसने बीजापुर के सुल्तान ने, जिसे बीजापुर के सुल्तान ने सोलह सौ उनसठ में शिवाजी को दबाने के लिए भेजा था, कंट्रोल करने के लिए भेजा था? तो आपको याद है कौन था? अफजल खां, जो भगा दिया था, नहीं मार दिया था शिवाजी ने, बखनखे से एकदम बिल्कुल ऐसा करके दबोच दिया था इसे। फिर शाइस्ता खां को भेजता है अपने मामा को, इस पर भी आक्रमण करते हैं, ये तो रात रात फरार हो जाता है बेचारा, डर से भाग जाता है, ठीक है। छत्रपति शिवाजी टर्मिनल जो स्टेशन है वो किसके द्वारा डिजाइन किया गया? तो सबसे सीएसटी आपको याद होगा, जो ये मुंबई में है। डिजाइन किसके द्वारा किया गया है? Frederick William Stevens, Santiago Calatrava, Fazlur Rahman Khan या फ्राई ओटो। तो क्या निकल कर अंग्रेज होगा यार कोई, और कौन होगा, है ना। फ्रेडरिक विलियम स्टीवंस है, आप देख सकते हो ये खूबसूरत, ये आपके सीएसटी है, है ना, छत्रपति शिवाजी टर्मिनल, ठीक है। शिवाजी ने सूरत को कितने बार लूटा है? तो आप देखोगे एक से नहीं दो बार। कितने बार लूटा है? दो बार लूटा है दोस्तों। कब? तो पहली बार सोलह सौ चौहत्तर में लूटा, चौसठ में लूटा है, और दूसरी बार सोलह सौ सत्तर में लूटा है शिवाजी महाराज ने। सोलह सौ सत्तासी में जन्म, सोलह सौ अस्सी में इनकी मृत्यु हुई है। तो दोस्तों ये था शिवाजी महाराज के बारे में इंफॉर्मेशन। आज के video कैसे लगी, उम्मीद करते हैं कि ये टॉपिक आपका क्लियर हुआ होगा One Shot में। तो जितना भी हम टॉपिक वाइज करा रहे हैं, एक video में कंप्लीट इंफॉर्मेशन, जिससे कोई क्वेश्चन आपका छूटे ना। और फिर भी अगर आपको लगता है सर कोई क्वेश्चन रह गया है, तो आप video के नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, हम फिर से जो छूटे हुए क्वेश्चन है या फिर एड ऑन, हम उसे एड ऑन करेंगे। तो मिलते हैं फिर नए video में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Thank you, शुक्रिया, जय हिंद।